बहुत सारे लोग आपने सुना होगा कि बहुत कम खाते हैं लेकिन वो बहुत मोटे हो जाते हैं, और बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं वो बहुत पतले रहते हैं। तो आखिर ऐसा क्यों होता है, आज हम इसको समझेंगे। और आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि डाइजेशन को और मेटाबॉलिक, अ, फंक्शनिंग को, metabolism को कैसे हम नेचुरली बूस्ट कर सकते हैं, और लो और हाई metabolism क्या होता है, इसके शरीर पे क्या नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव होते हैं, और इसको कैसे रेगुलेट किया जा सकता है। तो, आ, बहुत ज़रूरी है कि metabolism यदि ठीक होगा तो आपका डाइजेशन भी ठीक होगा, और आपका डाइजेशन यदि इम्प्रूव होगा तो आपका मेटाबॉलिक रेट भी इम्प्रूव होगा, यानी रेगुलेट होगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और आपका food, आपका डाइजेशन, आपका मेटाबॉलिक रेट और आपकी बीमारियाँ ये, आ, को, आ, रिलेटेड हैं, कनेक्टेड हैं और एक दूसरे को प्रभावित करती हैं और एक दूसरे को ये बीमार भी करती हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है हम इसको समझें। देखो, यदि आप का स्लो metabolism रेट है, यानी आपका मेटाबॉलिक रेट जो बेसल बीएमआर रेट है, यदि वो बहुत स्लो है तो फिर आप ओबीज़ होंगे और आपका फैटी लिवर हो सकता है, आपको, अ, एपेटाइट आपका, अ, मतलब काफ़ी अच्छा होगा, लेकिन आप खाना खाने के बाद काफ़ी लंबे समय तक, अ, काफ़ी भूख नहीं फील करेंगे, आप लेज़ी रहेंगे। तो जिन लोगों का स्लो metabolism है उन लोगों को सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड करना ये है कि वो आपने food में liquid, semi solid and fibre का जो, आ, फाइबर है वो इंक्रीज़ कर दें। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि डिटॉक्सिफिकेशन का प्रोसेस आपका प्रमोट हो जाएगा। प्लस आप लिक्विड इंटेक को 70 से 75% तक लेके, लेके जाएं और सॉलिड सेमी सॉलिड को आप रिड्यूस कर दें। और एक है कि 40 टू 60 मिनट्स आप कॉम्बिनेशन ऑफ exercise करें और, और भी कुछ ना कर पाएँ तो वॉकिंग करें। ये चीज़ें आपको डायरेक्टली मदद करेंगी और आपका जो मेटाबॉलिक रेट स्लो है वो थोड़ा सा, आ, रेगुलेट हो जाएगा, हाई हो जाएगा। और उसके बाद आप देखेंगे कि ना केवल आपका ब्लड, आ, मतलब वेट रिड्यूस होगा, आप अच्छे से healthy, fit, fine, muscular, energetic feel करेंगे। अब दूसरे लेवल पे आता है कि हाई मेटाबॉलिक रेट वाले लोग क्या कर सकते हैं और वो कैसे इसको ठीक करें। जिन लोगों का बहुत हाई मेटाबॉलिक रेट होता है, metabolism होता है, उन लोगों को बहुत जल्दी प्यास लगती है, बहुत जल्दी उन्हें यूरिन पास करने की अर्ज होती है और उनका स्टूल का जो फ्रीक्वेंसी है वो एक नहीं दो या तीन होगा ऑन एन एवरेज 24 आवर्स में। जिनका स्लो है उनका एक ही होता है ऑन एन एवरेज, मतलब वो एक बार स्टूल पास करेंगे 24 आवर्स में। लेकिन हाई मेटाबॉलिक रेट वाले जो लोग होते हैं वो दो या तीन बार स्टूल पास करेंगे। ये जो हाई मेटाबॉलिक रेट वाले जो लोग होते हैं ये जनरली इनको एनजाइटी होती है और इनको आईबीएस होने का रिस्क बहुत ज़्यादा रहता है क्योंकि ये बहुत ही सेंसिटिव लोग होते हैं। तो ये थिन रहेंगे, पतले रहेंगे, लो वेट रहेगा, लो, अ, इनका, अ, जो फ्रीक्वेंटली ये हाँ, मतलब एक फ्रेजाइल और एक एटीट्यूडनल इशू होता है, क्योंकि ये प्रॉपर इनके पास एनर्जी नहीं होती, प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं होता, डेफिशिएंसी का रिस्क इन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा होता है। विटामिन डी, बी ट्वेल्व का रिस्क हो जाता है, लो बीपी देखा जाता है कुछ लोगों में, और कुछ लोगों में डिहाइड्रेशन देखा जाता है, मतलब जो मिनरल्स हैं सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये इनकी डेफिशिएंसी हो जाती है और बार बार इनको वीकनेस आती है। तो यदि आपका हाई मेटाबॉलिक रेट है तो आप हर तीन घंटे पे आ, अच्छे से सॉलिड प्रोटीन लीजिए, आप अच्छे से अपने खाने में कैल्शियम, प्रोटीन, आयरन लीजिए, मतलब आपको काफ़ी अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए होता है और हर तीन घंटे पे रेगुलर इंटरवल के बाद आप लें। कुछ लोगों को फाइबर में बनाना हेल्प कर सकता है, कुछ लोगों को मैंगो हेल्प कर सकता है, तो वो आप ले सकते हैं। फुल क्रीम मिल्क भी आप ऐड कर सकते हैं। और इन लोगों को एनजाइटी, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन बहुत जल्दी होता है। उसका कारण ये होता है कि कॉन्स्टेंटली इनका blood sugar level, BP, pulse rate और इनके जो अपने न्यूट्रिशन मिनरल्स होते हैं ये बदलते रहते हैं। तो इन लोगों को चाहिए कि ये कॉन्स्टेंटली हर तीन घंटे के बाद प्रॉपरली खाना खाएं, आ, बहुत ज़्यादा हार्ड मस्कुलर exercise नहीं करें, वॉकिंग कर सकते हैं, मेडिटेशन कर सकते हैं और अच्छी नींद लें। इन लोगों को अच्छा न्यूट्रिशन चाहिए और मेंटेनेंस exercise चाहिए ओनली। लेकिन जिनका स्लो मेटाबॉलिक रेट है उनको अच्छा वर्कआउट चाहिए, कम कैलोरी चाहिए और उनको रेगुलर इंटरवल के बाद पानी पीना चाहिए। तो ये एक तरीका है इस कंडीशन को मैनेज करने का और आपके डाइजेशन को ठीक करने का। जैसे ही आपका डाइजेशन इंप्रूव होगा, मेटाबॉलिक रेट नॉर्मल होगा, आप कंप्लीटली डाइजेस्टिव सिस्टम नॉर्मल हो जाएगा, आप हेल्दी हो जाओगे और आप बहुत सारी बीमारियों से बच पाओगे। आई होप ये video आपको अच्छा लगा। video यदि आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, आई कैन बेल हिट करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए and take care yourself. Thank you very much.